Guys, welcome back to my channel. Guys, आज हम आपके साथ कुछ इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करने जा रहे हैं। स्टोरी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप सबके पास भी अगर कोई स्टोरीज़ हो तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप हमें अपनी स्टोरी ईमेल कर सकते हैं। ईमेल मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, तो आप वहाँ से चेक करके मुझे ईमेल कर सकते हैं। ओके, और स्टोरी के बारे में अपना ओपिनियन ज़रूर बताइएगा। तो चलिए, हमारी पहली स्टोरी का नाम है सौ ऊँट। राजस्थान के एक गांव में रहने वाला एक व्यक्ति हमेशा किसी न किसी समस्या से परेशान रहता था और इस कारण अपने जीवन से बहुत दुखी था। एक दिन उसे कहीं से जानकारी मिली कि एक पीर बाबा अपने काफिले के साथ उसके गांव में पधारे हैं। उसने तय किया कि वो पीर बाबा से मिलेगा और अपने जीवन की समस्याओं के समाधान का उपाय पूछेगा। फिर शाम को वो उस स्थान पर पहुंचा जहां पीर बाबा रुके हुए थे। कुछ समय प्रतीक्षा करने के उपरांत उसे पीर बाबा से मिलने का अवसर प्राप्त हो गया। वह उन्हें प्रणाम कर कर बोला, बाबा, मैं अपने जीवन में एक के बाद एक आ रही समस्याओं से बहुत परेशान हूँ। एक से छुटकारा मिलता नहीं कि दूसरी सामने खड़ी हो जाती है। घर की समस्या, काम की समस्या, स्वास्थ्य की समस्या और जाने कितनी ही समस्याएं। ऐसा लगता है कि मेरा पूरा जीवन समस्याओं से घिरा हुआ है। कृपया करके कुछ ऐसा उपाय बताएं कि मेरे जीवन की सारी समस्याएं खत्म हो जाएं और मैं शांतिपूर्ण से खुशहाल जीवन जी सकूं। उसकी पूरी बात सुनने के बाद पीर बाबा मुस्कुराए और बोले, बेटा, मैं तुम्हारी समस्या समझ गया हूँ। इस उन्हें हल करने के उपाय मैं तुम्हें कल बताऊंगा। इस बीच तुम मेरा एक छोटा सा काम कर दो। वो व्यक्ति तैयार हो गया। पीर बाबा बोले, बेटा, मेरे काफिले में सौ ऊँट हैं। मैं चाहता हूँ कि आज रात तुम उनकी रखवाली करो। जब सभी सौ ऊँट बैठ जाएं तब तुम सो जाना। ये बोलकर पीर बाबा अपने तंबू में सोने चले गए। व्यक्ति ऊँटों की देखभाल करने चला गया। अगली सुबह पीर बाबा ने उसे बुलाकर पूछा, बेटा, तुम्हें रात को नींद तो अच्छी आई ना? तो उस आदमी ने कहा, कहाँ बाबा, पूरी रात मैं एक पल के लिए भी सो ना सका। मैंने बहुत प्रयास किया कि सभी ऊँट एक साथ बैठ जाएं ताकि मैं चैन से सो सकूं, लेकिन मेरा प्रयास असफल सफल ना हो सका। कुछ ऊँट तो अपने आप ही बैठ गए, कुछ मेरे बहुत प्रयास करने पर भी नहीं बैठे, कुछ बैठ भी गए तो दूसरे उठ खड़े हुए। इस तरह पूरी रात बीत गई।
ये सुनकर पीर बाबा मुस्कुराए और बोले, यदि मैं गलत नहीं हूँ तो तुम्हारे साथ कल रात ये हुआ। पहला, कई ऊँट खुद ब खुद बैठ गए, कईयों को तुमने अपने प्रयास से बैठाया, कई तुम्हारे बहुत प्रयासों के बाद भी नहीं बैठे। बाद में तुमने देखा कि उनमें से कुछ अपने आप ही बैठ गए। ये सुनकर वो व्यक्ति तुरंत बोला, बिल्कुल ऐसा ही हुआ बाबा। तब पीर बाबा ने उसे समझाते हुए कहा, क्या तुम समझ पाए कि जीवन की समस्याएँ इसी तरह हैं? कुछ समस्याएँ अपने आप ही हल हो जाती हैं, कुछ प्रयास करने के बाद होती हैं, कुछ प्रयास करने के बाद भी हल नहीं होती। उन समस्याओं को समय पर छोड़ दो, सही समय आने पर वो अपने आप ही हल हो जाएँगी। कल रात तुम्हें तुम्हें अनुभव किया होगा कि चाहे तुम कितना भी प्रयास कर क्यों ना करो, तुम एक साथ सारे ऊँटों को नहीं बैठा सकते। तुम एक को बैठाते हो तो दूसरा खड़ा हो जाता है, दूसरे को बैठाते हो तो तीसरा खड़ा हो जाता है। जीवन की समस्याएँ इन ऊँटों की तरह ही हैं। एक समस्या हल नहीं हो हल होती नहीं कि दूसरी खड़ी हो जाती है। समस्याएँ जीवन का हिस्सा हैं और हमेशा रहेंगी। कभी ये कम है तो कभी ये ज़्यादा। बदलाव तुम्हें स्वयं लाना होगा और हर समय इनमें उलझे रहने के स्थान पर इन्हें एक तरफ रखकर जीवन में आगे बढ़ना है। फिर व्यक्ति को पीर बाबा की बात समझ में आ गई और उसने निश्चय किया कि आगे से वो कभी अपनी समस्याओं को खुद पर हावी नहीं होने देगा, चाहे सुख हो या दुख हो, जीवन में आगे बढ़ता चला जाएगा। तो गाइस, सौ ऊँटों की कहानी यहीं ख़त्म होती है। आप सब जब कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये कहानी कैसी लगी। और अब हम आपको दूसरी स्टोरी सुनाने जा रहे हैं जिसका नाम है सोने का अंडा देने वाली मुर्गी। एक गांव में एक किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था। उसका एक छोटा सा खेत था जहां वो दिन भर परिश्रम करते थे, लेकिन कठोर परिश्रम के बाद भी खेती से प्राप्त आमदनी उनके जीवन यापन में पर्याप्त नहीं होती थी और वे और वो गरीबों की तरह जीवन यापन करने के लिए विवश हो गए थे। एक दिन किसान बाजार से कुछ मुर्गियां खरीद लाया। उसकी योजना मुर्गियों के अंडे बेचने और ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाने की थी। पत्नी के साथ मिलकर उसने घर के आंगन में एक छोटा सा दड़बा बनाया और मुर्गियों को उसमें रख दिया। भोर होने पर उन्होंने दरबे से झाँक कर देखा तो आश्चर्यचकित रह गए। वहाँ और अंडों के साथ एक सोने का अंडा भी पड़ा हुआ था। किसान उस सोने के अंडे को अच्छी कीमत पर जोहरी के पास बेच आया। अगले दिन फिर उन्होंने दड़बे से, दड़बे में से सोने का अंडा पाया। किसान और उसकी पत्नी समझ गए कि उनके द्वारा पाली जा रही मुर्गियों में से एक मुर्गी अद्भुत है, वो सोने का अंडा देती है। एक रात पहरेदारी कर रहे कर कर वो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को पहचान गए। उसके बाद से वो उसका खास ख्याल रखने लगे। उस मुर्गी से उन्हें रोज़ एक सोने का अंडा मिलने लगा। उन अंडों को बेचकर किसान कुछ ही महीनों में धनवान हो गया। किसान अपने जीवन की सं, जीवन से संतुष्ट था, लेकिन उसकी पत्नी लोभ लोभी बन गई। एक दिन वह किसान से बोली, आखिर कब तक हम रोज़ एक ही सोने का अंडा प्राप्त कर रहे करते रहेंगे? क्यों ना हम मुर्गी के पेट से एक साथ सारे अंडे निकाल लें। इस तरह हम उन्हें बेचकर एक बार में ही इतने धनवान हो जाएँगे कि हमारी सात पुश्तें आराम से जीवन व्यतीत करेंगी। पत्नी की बात सुनकर किसान के मन में भी लोभ घर कर गया। उसने मुर्गी को मारकर उसके पेट से एक साथ सारे अंडे निकाल लेने का मन बना लिया। वह बाजार गया और वहाँ से एक बड़ा चाकू खरीद लाया। फिर रात में अपनी पत्नी के साथ वह मुर्गियों के दड़बे में गया और सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को पकड़कर उसका पेट चीर दिया। लेकिन मुर्गी भीतर से सामान्य मुर्गियों की तरह ही थी, उसके पेट में सोने के अंडे नहीं थे। किसान और उसकी पत्नी अपनी गलती पर पछताने लगे। अधिक सोने के अंडे के लोभ में पड़कर वो रोज़ मिलने वाले एक सोने के अंडे से भी हाथ धो बैठे। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, लालच बुरी बला है। आप सबने ये स्टोरी बहुत पहले बहुत बार सुनी होगी, लेकिन मैंने फिर भी सुना दी, मुझे बहुत पसंद है। और गाइस, और अब हम आपको तीसरी स्टोरी सुनाने जा रहे हैं, जिसका नाम है चुड़ैल की हवेली। एक समय की बात है, शहर के कुछ दूरी पे एक पुरानी हवेली थी। उस हवेली में कोई नहीं रहता था। काफ़ी समय से वो हवेली बंद पड़ी थी। उस हवेली का मालिक उसे बेचना चाहता था, पर उस हवेली को कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि सबका मानना था कि उस हवेली में एक चुड़ैल रहती है। हवेली का मालिक उसे बहुत ही कम दाम में बेचने के को तैयार था। फिर उस हवेली को किसी ने नहीं खरीदा। ये बात बाद में उस शहर में रहने वाले एक हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर को पता चली। चूँकि वो एक महान डॉक्टर थे और उन्हें भूत प्रेतों में विश्वास नहीं था और वो हवेली बहुत ही सस्ते दाम में मिल रही थी।
तो उन डॉक्टर ने उस हवेली को खरीद लिया। हवेली काफ़ी बड़ी थी और बहुत सुंदर थी, इसीलिए उन्होंने हवेली की सफाई और पुताई करवाई और वहाँ रहने चले गए। उनका को, कोई नहीं था, इसीलिए वो वहाँ अकेले रहते थे। हवेली में जाने से पहले उन्होंने गृह प्रवेश के लिए पूजा पाठ भी करवाया था, जिसमें बहुत लोग आए थे, पर किसी को ऐसा डर का एहसास नहीं हुआ। कुछ दिन बीत जाने के बाद एक एक रात जब वो अपने गार्डन में बैठे थे तो किसी महिला की दर्द के से तड़पने की आवाज़ आई। तो उन्होंने फ़ौरन उस आवाज़ की तरफ गए और वहाँ पूछने लगे, कौन है या क्या परेशानी है तुम्हें, तुम बताओ, मैं एक डॉक्टर हूँ। पर उनको ना कोई जवाब मिला और ना कोई दिखाई दिया। कुछ देर बाद वो सोने चले गए। जब वो सो रहे थे तो उनके सपने में एक औरत आई और उसने उसने बोला, आप डॉक्टर हो, मेरे सीने में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे दवाई दे दो। तभी अचानक से डॉक्टर साहब की नींद खुल गई और वो वापस से सो गए कि शायद हो सकता है रात के समय हुई घटना के कारण उन्हें ऐसा सपना आया होगा। लेकिन उस रात के बाद डॉक्टर को हर रात सपने में वो औरत आती और उन्हें सीने में हो रहे दर्द के बारे में बताती और उनसे दवाई मांगती। डॉक्टर इस बात को समझ नहीं पा रहे थे कि आखिरकार उनके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। फिर इस बात का पता करने के लिए उन्होंने हवेली के पुराने मालिक को बुलाया और उससे पूछा, आखिर इस हवेली में ऐसा क्या हुआ था जिसके कारण लोग कहते हैं कि यहाँ चुड़ैल रहती है। तब उसने बताया कि काफ़ी साल पहले इस हवेली में रहने वाली एक औरत की मौत हो गई थी। उस समय उस महिला के सीने में दर्द हुआ और वो दर्द के मारे तड़पने लगी। समय पे दवाई न मिलने की वजह से उसकी मौत हुई। तब से लोग लोगों का कहना है कि इस हवेली में रहने वाले लोगों से या रात के समय इस रास्ते से भी गुजर गुजरता है, जो भी गुजरता है वो औरत उससे दवाई मांगती है। अब डॉक्टर को सारी बात समझ में आ चुकी थी कि आखिर क्यों उन्हें ऐसा सपना आता है। उस रात को डॉक्टर जब सोने गए तो उनके बेड पे, बेड के बगल में एक टैब टेबल रखा हुआ था। उस टेबल पे उन्होंने सीने में दर्द की दवाई रखी और साथ में पानी का गिलास। फिर उनके सोने के बाद सपने में फिर से वो औरत आई और डॉक्टर से बोली, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे दवाई दे दी, अब मैं मुक्त हूँ और यहाँ से जा रही हूँ। तभी डॉक्टर की नींद खुली और उन्होंने देखा कि वहाँ दवाई नहीं थी और पानी का गिलास भी खाली था। ये सब देख के डॉक्टर समझ गए कि उस औरत की इच्छा पूरी हो गई है। इसके बाद डॉक्टर वहाँ कई सालों तक आराम से रहे, ना ही उनसे वो और दवाई मांगने आई और ना उन्हें कभी ऐसा एहसास हुआ कि और कोई भी उनके साथ इस हवेली में रहता है। तो गाइज चुड़ैल की कहानी यही ख़त्म होती है। आप सबको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा आप सबको तीनों स्टोरीज में से कौन सी ज़्यादा अच्छी लगी। और स्टोरीज अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और हम मिलते हैं आपसे अगली स्टोरी में।